नमस्कार दोस्तों हम आए दिल्ली के जंतर मंतर पे जहां पे कुछ लोग आए हुए है बलिया उत्तर परदेश से तो हम इन से बात करेंगे किन समस्या को लेके यहां पे आए हुए जैसे कि आप देख रहे यह विकलांक भी है हातों से और उसके बाद यहां दिल्ली के जंतर मंतर पे सुभे से बैटे हुए है तो हम इन से बात करेंगे मंगल पर्शाद जी जैसे मैं आप सुभे के हाँ दिली के जंतर मंतर पे आजाये हुए है आप लोगों के साथ क्या हुआ कोई मांग है या कोई परेशा नी है तो परेशा नी है अपनी जमीन को मुकदमा को लाड़ा उस चलने लगा उसी के वोजा में कोई बार मार पीट दिये का पार फोर दिये मेरी आरू को मार दिये भी उसका मेडिकल सेट पेकेट रखे हैं आप बालिया उत्तरपर्देश के हो तो आपका गाउं कौन सा है गाउं वी बतार गाउं है वाड नंबर छो है तो महाँ पे जिसका आप नाम ले रहे वो कौन लोग है जिसने की आपकी जमीन का दूसरे के नम पट्टा किया और सोना है असाइल कुमारी वही जो रजेस और ज करतिया ज्राचे जाली कागले नेयले के दून बर कर दे दिया और साली को गाईब करए गया उसी के ओज़ा से हमारी बड़ी लड़की और पत्नी और यह चोटी लड़की को गायब कर दिया अभी तक उसका कोई आता पता नहीं है पांचो साल पहले हैं अमरी बॉल लड़की उसके बाद चोटी लड़की चार-पांच महिना से गायब है किस पर सक है इनका अपको अदमी पर सक है राजेस जय परकास और सोना तो एस चीज के कभी आपने कमलेट कि जैसे के आप कांच-छा साल से कह रहेleistख कि आपके परिवार में कोई ने तो जैसे आप कहरेगी जो स्टार्टिंग में 6 साल पहले आपकी बड़ी बेटी गाया हुई तो उसके बाद 6 साल से आप कहां रुके हुए थे कहां अब तक इतने दिन बाद यहां पे दिली के जंतर मंतर पहले हैं दूख कर रहा था उसका सारे रेकाड और कागज पतर रख है उसकी आपने से जितना मेरे पास सकती है जितना सकती अंशार से दूख की है दिली में भी कई बार आये थे वह के मुख मंतरी की बात करें वो कहते कि हम गरीब लोगों से या जिसकी जो समश्या लोग लोगों करते जाओ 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 थाना जाओ अपने जमीन कितनी थी जिसके उपर यह वा जमीन हमारा अठारा फूट चावड़ा और पैंतिस फूट लंबा दो ताला बिल्डिंग है पुराना बाप दादा कब रही हुई उसमें से एक कामरा जो है राजे सोना और साहिल कुमारी राजे जय परकास को बेच दिया यह कामरा यह कौन है यह कौन लोग है राजे जय परकास पैसे वाले लोग है इसके पीछा कोई बड़ा आदमी है तभी तो इस तरह में एक सता जा रहा है क्या आपकी प्रोपर्टी की कीमत क्या होगी लंब सम तीच चालिस लाग कपर परटी का कीमत है इसलिए यह सब कुछ हो रहा है इसलिए सब लूटने को चकर्म है अभी जो मैं देख रहा है आपके साथ दो हो और बच्चे हैं यह कौन है यह मेरा लड़का है दोनों तो यह क्या करते हैं यह साथ मेरे साथ पकावडी चाय वे बेजते थे साथ में इधर उदर मेला ठेला चोटा करते थे उसके बाद इस देशसे पर्सान और बर्बाद हो चुका हूं तो अभी आप यहां डिली के जन्तर मंतर पाए किसको ग्यापन देंगे और किया उमीद करके यह पर आजाएगे मंतर को आप यहां मंतर को बुलाएंगे या हमशे मिलेंगे अगर नहीं दिल वाएंगे कभी इस तरह घुटूग घुटूग कर मैं कब तक जीता रहूंगा भी परमर जाओंगा या अपका लाश्ट नीन्न ना या तो आपको न्याय मिलें मिलें आफार यहां आपकोही नहीं जाएंगे दौट तो आपके बच्छों की किसी की साधी हु तो कहीं आपने इस तरफे भी इनको ढूंडा चारो तरफ खोज भी किया कहीं साथ पता नहीं लग रहा है और परसासन भी आपका साथ जैसे कि आप देख रहे हमने यहां पर बात की जो बलिया उत्तर परदेश से आई हुए हैं और इनके बच्चे भी गायब हो रहे हैं जैसे कि बड़ी बेटी है छे साल पहले गायब हुई और जो छोटी बेटी है वो छे महीने पहले गायब होईगी मगर परसासन इस चीज को नहीं सुन रहा है कई बार यह उत्तर परदेश के जो आज के मुख्यमंतरी है उनसे भी मिनने का परियास किया गया मगर महाँ पे सिरफ इनके कागज लिए गए मगर कोई कारवाई नहीं हुई उसके बाजू दिये आज दिल्ली के जंतर मंतर पर यहां पे गरह मंतरी और परदान मंतरी को तो यह सीधा सीधा इनका कहना है कि आतम हत्या करने में मजबूर होएंगे जैसे कि इनके साथ में इनके बेटे भी हैं तो यह ऐसी उत्तर परदेश में जैसे कि सुनने में आता है कि मुक मंतरी बड़े अच्छे है मगर उसके बाजूद भी जो गरीब लोग है उनके साथ ऐसा अन्याय हो रहा एक प्रोपर्टी को लेके जो इनकी पुरानी प्रोपर्टी है, दादा, पिता की प्रोपर्टी है, उस पर कबजे को लेके इस चीज को किया जा रहा है।